वेलकम टू माई यूटिब चेनल हमारा चेप्टर है हमारा ध्याय है उस्मा गति की थर्मो डायनमिक्स इसमें हम लोग क्या पढ़ते हैं उस्मा और यांतरी कुर्जा हीट एंड मेकिनिकल इनर्जी दुनों के बीट में संबंध पढ़ते हैं वरिभासा से ज्यादा अच्छ उस्मा गतिकी में कौन-कौन से सब्सक्राइब होता है जो आगे की टॉपिक्स में काम आएगा उसके बाद है उस्मा गतिकी का प्रथम नियम फर्ष्ट लाव थर्मो डायनमिक्स यह बहुत इंपोर्टेंट चीज है इसके बारे में हम लोग को पढ़ना है इसके बाद हम पढ़ेंगे उस्मा गतिकी के प्रथम नियम के अनुप्रयोग एप्लीकेशन सब फर्ष्ट लाव थर्मो डायनमिक्स उसके बाद लास्ट में हम लोग यह भी एक बड़ा टापिक है इंपोर्टेंट टापिक है उस्मा इंजन हीट इंजन के बारे में पढ़ेंगे तो सब से पहले हम लोग देखते हैं परिभासा कि उस्मा गति की भातिक विज्ञान की वह साखा है भातिकी विज्ञान की वह साखा है इंगलिस में इंगलिस वाले लोग लिखना thermodynamics is the branch of physical science in which we study about जिसमें हम तापिय उर्जा और यांतरिक उर्जा क्या के बोला तापिय उर्जा और यांतरिक उर्जा के बीच में परस पर संबन्द का अध्यान करते हैं thermodynamics is the branch of physical science in which we study about the relation between thermal energy and mechanical energy यह होगे हमारा परिभासा अब देखते हैं कुछ सब्दावली अब हम लोग कुछ सब्दावली के बारे में पढ़ेंगे हमारा सबसे पहला सब्दावली है निकाय और परिवेस तो निकाय क्या होता है निकाय कोई वस्तु होता है जो कणों से मिल कर बना होता है और परिवेस surrounding निकाय मतलब system परिवेस मतलब surrounding तो उसके आसपास का छेत्र जो निकाय को प्रभावित करते हैं जैसे कि एक पत्थर धर्ती की ओर गिर रहा है तो यहाँ पे निकाह है पत्थर और सौरांडिंग जो उसको प्रभावित कर रहा है एक वायू उसको रोक रहा है और धर्ती उसको खीच रहा है तो यह दोनों प्रभावित कर रहे हैं तो सौरांडिंग मे क्या आ जाएंगे वायू और धर्ती और परिव्यस में ये पत्थर का टुकड़ा आ जाएगा निकाय और परिव्यस समझ में आया अब दूसरा नमबर है उस्मा गतिक चर थर्मो डायनमिक वेरेबल तो ये क्या होते हैं वे चर रासियां जिनकी सहायता से किसी उस्मा गतिक निकाय की व्याख्या की जाती है जैसे कि पी वी टी एस पी का अर्थ होता है प्रेसर मतलब दाब वी मतलब वाल्यूम आयतन टी ताप मान एस इंट्रापी बोलते हैं तो ये चारो और भी हो सकते हैं इन लोग उस्मा गतिक की को व्याख्या करते हैं तो इनको बोलते हैं उस्मा गतिक चर थर्मो डायनमिक वेरेबल इसके बाद है उस्मा गतिक संतुलन कोई निकाय पर लगने वाला नेट बल नेट फोर्स एक्टिंग अन एनी सिस्टम तो जब ये दोनों तो ये दोनों का मान ये F1 है ये F2 है ये दोनों अलग अलग बल है F1 धन F2 बराबर सुन्ने होगा तब हम लोग इसको बोलेंगे उस्मागतिक संतुलन में है थर्मोडानमिक एक्विलिब्रियम में है यहाँ यहाँ पर कोई थर्मोडानमिक चीज नहीं हो रहा है बस मैं एक चीज बता रहा हूं कि इस तरीके से बल लग रहा है एक इधर लग रहा है दोनों का मान अगर दुनों का योग बराबर मतलब बराबर जीरो होगा तब होगा ये किसी उस्मा गतिक क्रिया के लिए ही लगे गए यहाँ ये सिर्फ में एक्जामपल के बताया जैसे ये पत्थर है और ये धर्ती है वायू उसको रोक रहा है ये कोई थर्मा डानेमिक के एक्जामपल नहीं है ये ग्रेविटेशनल का एक्जामपल है अब देखते हैं उस्मा गतिक अवस्था उस्मा गतिक अवस्था क्या होता है तो यदि किसी निकाय के उस्मा गतिक चर ग्याद करते हैं हम लोग किसी निकाय के उस्मा गतिक चर बताया ग्याद करते हैं PVTS तब उस निकाय के उस्मा गतिक चरों का एक सेट का एक उस्मा गतिक अवस्था को प्रदर्शित करता है यदि उस्मागतिक चर्फ परिवर्तित हो जाते हैं तो निकाय की उस्मागतिक अवस्था बदल जाती है तो इनके बीच में जो रिलेशन होता है ना वो एक दूसरे की उपर चेंज होता है डिपेंडेंट होता है उसी को बोलते हैं उस्मागतिक अवस्था अगर निकाय का संतुलन बदल जाता है तो आवस्था भी बदल जाती है इसके बाद देखते हैं आंतरीक उर्जा, इंटर्नल इनर्जी ये क्या होता है, प्रत्यक वस्तू, कोई भी वस्तू, छोटे-छोटे करड़ों जिसको बोलते हैं अडू से मिलके बना होता है, तो इन अडूओं के बीच में दो प्रगार की उर्जा लगते हैं आंतरीक गती जूर्जा, डैनामिक इनर्जी और एक लगता है आंतरीक इस्थी जूर्जा पोटेंशियल इनर्जी तो इन दोनों के योग को आंतरीक गती जूर्जा और आंतरीक इस्थी जूर्जा इन दोनों को योग को बोलते हैं आंतरीक उर्जा कहां किसके बीच में लग रहा है तो कोई वस्तू या पदाल सके अडूओं के बीच में लग रहा है अब इसके बाद देखते हैं उस्मा गतिक प्रक्रम क्या होता है तो यह होता है किसी निकाय के दाप P, आयतन V और परमताप T मैंसे किनी भी दो सोतंत्र चरों को बदल कर निकाय के को एक आउस्था से दूसरी आउस्थम ले जाने की प्रक्रिया को उस्मा गतिक प्रक्रम करते हैं तो यहां पर PVT इन में से कोई भी दो स्वतंत्र चरों को बदल कर निकाय की एक आउस्था में दूसरी आउस्थम ले जाने की प्रक्रिया इसको हम लोग एक दूसरे के फॉर्म में convert करके लिखेंगे उसका जो relation होता है उसके हिसाब से हम लोग convert करके लिखेंगे और उसमें से किसी एक चीज को हटा के या constant रख के उसको हम लोग पढ़ेंगे तो उसको बोलते हैं उसमा गतिक प्रक्राम इसमें हम लोग को कई सारे चीज़े पढ़ना है जिसको हम लोग जो उसमा गतिकी का प्रक्रामनियम है फर्स लब thermodynamics है उसके अंदर में हम लोग उसको detail से पढ़ेंगे तो यहाँ पर बस मैं नाम लिख देता हूं कि उसमें हम लोग को पढ़ना है उसको detail हम लोग आगे करेंगे इसमें हम लोग को पढ़ना है कि यहाँ पर सम तापी प्रक्राम आइसो थर्माल प्रोसेस दूसरा है चक्रिय प्रक्राम सैक्लिक प्रोसेस आगे देखेंगे सब को यहाँ पर नी देखेंगे बस मैं नाम नाम लिख रहा हूं उसके बाद है रुद्धोजम प्रक्राम एडाइबेटिक प्रोसेस फिर है समदाभी प्रक्राम आइसो बारिक प्रोसेस उसके बाद है सम आयतनिक रक्राम सम आयतनिक मताब वहाँ पर आयतन समान होगा तो यह सब को हम लोग आगे पढ़ेंगे डिटेल से अब हम लोग देखते हैं उस्मा गतिकी का जो तिसरा नमबर टॉपिक था अ उस्मा गतिकी का प्रथम्नियम् उस्मा गतिकी का प्रथम्नियम् प्रथम्नियम् हर्ष्ट ला आप थर्मो डैनमिक्स ये क्या कहता है सब से पहले यह फार्मूला को लिखते हैं ड्यница क्यों वराबर ड्यटा यू धर्ण ड्येल्टा डवलो अब ये क्या क्या है इसके परिवासा को देखते हुएस समझेंगे परिभासा नहीं है यह एक नियम है इसी को बोलते हैं उस्मा गत्यकी का प्रतम नियम तो जब एसे निकाय को बाह्यकार्य करने में समर्थ हो ठीक है उसको उस्मा दी जाती है कोई ऐसा निकाय है जो बाह्यकार्य करने में समर्थ हो, को उस्मा दी जाती है, तो निकाय द्वारा और सोसित उस्मा, यही है निकाय द्वारा और सोसित उस्मा, उसके द्वारा किये गए बाह्यकार्य, यह है बाह्यकार्य, और उसकी आंतरिक उर्जा में वृध्धी, यह ड ڈ젤ा u मतलब आंतरीक उर्जा में वृध्धी के योग के बराबर होती है तो डूनों को योग कर लिए, और किसके बराबर हुआ तो डेल्टा q मतलब निकाय द्वारा और सोसित उस्मा q मतलब ऐसे अलग से लिखले ना श्रमे क्यूंँ म belong न करें दोरा और इस्माड़ा क्या वारि अबर यह हमारा हो गया उस्मागतिकी का प्रताम्णियम अब उस्मागतिकी का प्रताम्नियम का अनुप्रयों को हम लोग अगले लेक्चर में देखेंगे